यो तो कहा जा रहा है कि बंगला देशी घुस्पैटी भारत में नहीं आ रहे हैं लेकिन ग्रेटर कूच बिहार के अंदर जिसे नौर्थ बंगाल कहा जाता है उसमें लगातार घुस्पैट जारी है और इससे भी बुरी बात ये है कि उन घुस्पैटियों को राजसरकार आए उसकी जनसंक्या आप एक शक्रत कम होगी और ये जो बंगला देशी घुस्पैटी ये वहाँ पर आ रहे हैं ये हमारे इसके इस्ताइए लोगों के साथ बहुत बुरा ब्यारताव करते हैं और सारी उनकी जमीन, जाइजाद, प्रॉपरेटी यहां तक की उनकी इज़ के साथ भी खिलवाड करते हैं भारत सरकार कह रही है कि कोई घुस्पैट अभी नहीं हो रही है लेकिन जमीन में इस्तिती ये है कि वहाँ पर हमारे माराजा आनंत देव नाराण भूप बहादरु जो की ग्रेटर कूछ विहार पीपल से एसोचियेसन के संदक्षक भी है औ और वहाँ पूरी रिपोर्ट है कि बंगला देश के गुस्पैटी गाओं गाओं में जा चुके हैं और उनके संसादनों पर कबजा कर रहे हैं क्यों सरकार इस पर मुह बंद करके बैठी है और क्यों कोई एक्षन नहीं ले रही ये बात समझ से परे है मेरा पूरे देश के चत्रियों से आवान है कि यदी इस तरह की गुस्पैट नहीं रुकेगी तो अपने राजबंसी चत्रिय समधाय को हम अकेला नहीं छोडेंगे और संपूर्ण देश का चत्रिय भी वहाँ जाकर रासन कार्ड और आधार कार्ड बनवाएगा भारत सरकार के गये मंत्रीजी और प्रदार मंत्री जीचे विनम्रा अनुरोध है पूरे देश के छत्रिय समाजगा कि तुरंत ही इस घुस्पैट को रोके और राज्य सरकार पश्चिम बंगाल सरकार को बरखास करें और केंदर सासित सासन वहाँ पर इस्तापित करें राश्पती सासन लगाएं और जो ह पर इस स्वर्ग को बचाने की यह कवाइद है सब लोग एक आखवान करें कि हम सब इस धर्थी के स्वर्ग कोटश विहार को बचाएं वरना होगा यह कि यह वहाँ पर बंगलादेश भी बन जाएगा और भारत का यह वाला हिस्सा भी फिर एक दिन भारत से खो जाएगा इसी तरीके से पाकिस्तान बना बंगला देश बना और अब उनकी सोच ये है कि वो सारे यहां आ रहे हैं और यहां आने के बाद यहां के लोगों पर उनका सासन इस्तापित होना तै है क्योंकि बंगला देश का कोई भुस पैठिया जहां आएगा जिसको नागरिता मिलेगी वो निश्चत रूप से यहां के इस्ताइए लोगों के साथ वैसा ही विवार करेगा जैसा कि बंगल के दूसरे छेतर में है तो मैं सबसे विनम्बर अनुरोद करता हूँ पूरे देश के छत्रियों से और छत्रिय संगठनों से अनुरोद करता हूँ बारत के सभी उन सनात पर ग्यापन दें चेतावनी दें समस्त सामाजिक संगठन जो जिस एरिये में भी है वहीं से अपना विरोध प्रत्रशन करें और भारत सरकार को यह लिखे कि धरती के इस स्वर्ग को इस कूछ वियार को बचाएं क्योंकि यदि यह स्वर्ग नहीं बचेगा तो भारतिय जहां राजमाता गायतिवी देवी का जनम हुआ था यह वही धरती है जहां महारा जग्द पेंदर नारायन का जनम हुआ था और उन्होंने भारत कोई नहीं बलकि विश्ट के उन सभी गुलाम देशों को आजादी दिलाने में महत्तपून भूमी का निभाई देती है मैं एक बार पुने भारतिये जनता पालिटी की सरकार से अनुरोद करता हूँ कि ये देश हित में सोचे ये भारतिये सबता और संसकती के हित में सोचे ये केबल वोट बढ़ाने के लिए बंगला देशी घुसपेटियों को जो ममता बेनर जी वहां ला रही है और ये सोच हैं कि ये हमें वोट मिल जाएंगे इस कुतरक से बचें और ये बंगला देश की जो ममता सरकार और केद्र के सरकार दोनों की जो मिली भगत है उसको भी मैं चेतावनी देना चाहता हूं कि वह तुरंत ही अपने आपको समालें और भारतिये सबता और संसक्रती के इस दुश आत्र दर्म जै माभवानी जै सिच्चनी